मौत के सौदागर। जी हाँ दोस्तों, आज हम दुनिया के कुछ मौत के सौदागरों के बारे में आपसे बात करेंगे। दुनिया में भगवान ने हर कोई को जीने का समान मौका दिया है। इंसानों को मकान, पक्षी को पेड़ और जानवरों को रहने के लिए जंगल दिया है। लेकिन जंगल में रहने वाले कुछ जानवरों को शायद इंसानों से प्यार नहीं आता। इसी के कारण हम जैसे इंसान जाने अनजाने में इन प्राणियों का शिकार बन जाते हैं। इन प्राणियों में से खूंखार, मानवभक्षी कुछ मगरमच्छ भी है। आज ऐसे ही कुछ खूंखार मगरमच्छों के बारे में बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, gain news में आपका स्वागत है। हमारे video को लाइक और शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। पांचवें नंबर पर है ब्रूटस। नमक वाले पानी में रहने वाला है ये ब्रूटस। इसे एडिलेड नदी में देखा गया है जो कि नॉर्दर्न टेरिटरी ऑस्ट्रेलिया में है। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक इसके तीन लिम्स हैं। एक लिम्ब जिसे कि पैर भी बोल सकते हैं, एक बुल शार्क के साथ लड़ाई में गंवाया था। ब्रूटस की लंबाई पाँच पॉइंट छह मीटर यानी दस फीट चार इंचेस है और इसका वजन लगभग एक टन है। चौथे नंबर पर है बुजांग सेनांग। बुजांग सेनांग एक नमक वाले पानी में रहने वाला मगरमच्छ था जो कि बोर्नियो में देखा गया था। स्थानीय लोगों के अनुसार इसने अपने तीस साल के जीवन में बहुत इंसानों को मौत के घाट उतारा था। उन्नीस सौ बावन के बीस मई को जब उसकी मृत्यु हुई तब उसका सटीक नाप लेने में उसकी लंबाई उन्नीस फीट तीन इंच और वजन लगभग एक टन मिला। तीसरे नंबर पर है गुस्तावे। शायद दुनिया का सबसे बड़ा जानवर में से एक है गुस्तावे, जो कि बुरुंडी में रहने वाला नाइल नद का मगरमच्छ है। जानकारी के अनुसार इसने कम से कम तीन सौ से ज़्यादा लोगों को अपना शिकार बनाया है। पैट्रिस फाये नामक एक हार्पेटोलॉजिस्ट जो उन्नीस सौ नब्बे से इस जानवर का अध्ययन कर रहे हैं, उन्होंने इस प्राणी का नाम गुस्ताबे रखा था। कहा जाता है कि गुस्ताबे को आखिरी बार फरवरी दो हज़ार आठ में एक डॉक्यूमेंट्री बनाने के दौरान देखा गया था। इसका सटीक आकार और वजन किसी को मालूम नहीं है। दूसरे नंबर पर है डोमिनेटर। डोमिनेटर को और एक राक्षस ब्रूटस के इलाके में देखा गया है। इसकी भी सटीक लंबाई और वजन का नमूना नहीं है, फिर भी अंदाजा लगाया जाता है कि बीस फीट लंबाई वाला ये राक्षस एक टन से ज़्यादा वजन का है। पहले नंबर पे आता है लोलोंग। दुनिया का सबसे बड़ा ये मगरमच्छ बीस फीट तीन इंच का था और उसका वजन दो हज़ार तीन सौ सत्तर पाउंड यानी एक हज़ार पचहत्तर किलोग्राम था। इसे चिड़ियाघर में रखा गया था। अपने जीवन के आखिरी समय में उसे स्ट्रेस और फंगस इन्फेक्शन के दौरान बहुत कष्ट उठाना पड़ा था। आखिरकार दो हज़ार तेरह के दस फरवरी को शाम के आठ बजे उसकी मृत्यु हो गई थी। देखने के लिए धन्यवाद।